कि जिसकी पिता स्वयम योगेश्वर और माता आदी शक्ति पार्वती हो उसका तपस्वी होना पूर्वनियत ही नहीं अब इतु उसका धरुम होता है पिता जी जिस प्रकार भया का करतव्य है उसी प्रकार के हमारा भी कोई करतव्य है अवश्य है पुत्री तब द्वारा धर्म और कर्म की नए धर्म को जागर कटख़व कि तु आप महादेव है और हम आपकी पुत्री बिना तपके धर्म और कर्म के नए आध्याई को पुझागर नहीं कर सकते क्या आप हमें ऐसा कोई बर्दा नहीं दे सकते अवश्य ले सकता हूँ पुद्री किन्तो तपके बिना जो भी प्लाब तो होता है वो शुम नहीं होता वो सब्द्र नहीं होता वो सुन्द्र नहीं होता मैंने बालक हुपमन्य को भी ग्यान ही तो गुरों की शरन में जाने का मार्ग दिखाया मैं जाता तो अर्दान दे कर उसे ग्यान ही बना सकता था किन्तो बिना परिश्णम, बिना तपस्या कि जो भी ग्नान प्राप्थ होता है, वो संपून नहीं होता. तुमें सभी सुखों की प्राप्थी होगी, किन्तो तपस्या की बिना समस्तन सहाथी मिल जाए, वो गरते हैं. तुम्हारी माता ने मुझे प्राप्थ करने के लिए खूर तपस्या की थे, तु क्यों हम भी नहुश्कों, बिना तपस्या के प्राप्थ नहीं कर सकते? अवश्य प्राप्त कर सकते हैं कि तपस्या के पस्चा दरोश को गांद करने का सुख कुछ और ही होगा हुद रही उस संबंद की परिपखुदा अदुल नी होगी उस विवा से तुम जिन महान दाइत्मों की पूर्दी करने जा रही है उसका माट तपस्या से ही पस्चा स्चा दोगा